नमस्कार, कल की जो प्रेस कॉन्फरेंस हुई थी, उसके बाद अभी तक की सूचना इस प्रकार से है कि आज की कुल 105 पॉजिटिव केसिज आए हैं, जिसमें से 3 दुखद अबसान भी हुए हैं, इनका अलग-अलग शेरों में हैं, लेकिन सबसे जादा अमदाबाद में 42 और सूरत में 35 जितने केस हैं, बाकी डीटेल्स आपको अभी दिये जाएंगे, अभी तक के जो पॉजिटिव केसिज हैं, उसमें से 766 जितने लोग बिल्कुल स्टेबल हैं, उनकी चिक्षा चल रही हैं और 5 ऐसे लोग हैं, जो क्रिटिकल हैं, आज खास एक बात कहनी थी, कि ह हमारे या अभी तक 20,204 जितने टेस्ट, बहुत ही बड़ी पैमाने पर बड़ी मात्रा में हम लोगों ने की हैं, और इसमें भी देखा जाएं, तो गुजरात में जिसे हम कहते हैं, टेस्ट पर मिलियन, यानि दर 10 लाक की आबादी में कितने टेस्टिंग किया, तो हमने 266 जितने किये हैं, जो All India Average से भी जादा है, वहाँ पर 177 है, तो गुजरात में टेस्टिंग का प्रमान भी बढ़ा है, और आज दूसरी बहुत महत्वपूर्ण बात ये है, कि हमारी ही एक स्टेट गवर्मन्ट की संस्था है, जिसे हम गुजरात Bio Technology Research Center कहते हैं, GBRC, और इसक जो चाइना में इसके लिए Research पहले हो रहा था, लेकिन पूरा जो Corona Virus जो है, उसका Genome Sequencing ये एक बहुत महत्वपूर्ण काम उन्होंने हाथ पर लिया था, हमारे माननिया मुख्यमंत्री श्री विजरूपानी साब की अध्यक्षता में जो Meeting होती है, इसमें इन्हें ये काम कर से Testing करने की Permission दी थी, मंजूरी दी थी, और उसके बाद इन्होंने सब काम RNA Extract करके Genome Sequencing का काम किया है, और लगब 29,903 Nucleotides जिसे कहते हैं, उस सब का इसमें involvement उन्होंने सब Study करके, पिर इसमें ऐसे पाया गया है कि 9 Mutation, Mutation यानि Change, बदलाव, इस तरह से आए गए हैं, जो Wuhan की जो Strain है, उसमें जब Study किया, 6 Mutation थे, तो 3 ऐसे नए Novel Mutation भी अपने यहाँ जो Virus है अभी उसमें पाये गए हैं, ये क्यों हमारे लिए बहुत-बहुत-बहुत महत्वपूर्ण हैं, इसलिए कि इस से हमें इस पूरी Virus की Origin, मूल ये कहां से आई है, और इसी तरह से इसकी Virulence, यानि कि इसकी बिल्कुल प्रकोप, जो है, कितनी Virulence है, और इसके कोई Vaccine, यानि कि हम कहते हैं, रसी, रसी करन अगर डेवलप करना है, या कोई इसके लिए दवाई, इसके संक्रमन को रोकने के लिए, या चिकीट्सा के लिए कोई दवाई, इन सभी चीजों के लिए ये जो अनुसंधान है, रिसर्च है, बहुत माइने रखता है, और हमारे साइन्टिस्ट्स और हमारी पूरी टीम के, जिसके सचिफ हरे शुकला साब हैं इन सबको, और हमारे पूरे राजी के सभी लोगों को भी हम अभिनंदन देते हैं, कि ये एक अच्छा स्टेप हम सब हमने आगे लिया है, और उससे कई सारे दर्वाजे खूल जाते हैं, और आशा है कि इंडिया में और खास गुजरात में इस वाइरुस के लिए कुछ हमें एक नकर सॉल्यूशन भी मिल पाए, नमस्कार. झाल झाल झाल